नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya neeti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya neeti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य को चक्रवर्ती सम्राट बनाने वाले आचार्य chanakya, जिनकी नीतियों ने भारत के इतिहास को बदल कर रखने में बहुत बड़ी भूमिका अदा की है। अर्थशास्त्र और राजनीति के महान ज्ञाता आचार्य chanakya के सिद्धांतों को आधुनिक युग में भी स्वीकार किया गया है। chanakya ने स्त्रियों के बारे में काफी बातें बताई हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आचार्य chanakya द्वारा बताई गई स्त्रियों के लिए कुछ विशेष बातों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, कौन होती है अच्छी पत्नी? दोस्तों, आचार्य chanakya की माने तो अच्छी पत्नी वो है जो मन से पवित्र हो और अपने पति से ही प्रेम करे, साथ ही पतिव्रता होने का पालन करे। chanakya की राय में जिस पत्नी को पति से प्रेम हो, जो अपने पति से सत्य बोले, उस स्त्री के साथ रहकर किसी भी पुरुष का जीवन सफल हो सकता है। नंबर दो, कब होती है पत्नी की परीक्षा? दोस्तों, chanakya के विचार में जब आप अपने सबसे भरोसेमंद व्यक्ति को किसी खास काम के लिए भेजते हैं तो उस समय उसकी नीयत का पता चलता है और सुख दुख में दोस्तों की पहचान होती है। और वहीं जब आपके पास धन ना हो तो पत्नी की परीक्षा होती है। नंबर तीन, पत्नी का बलिदान भी करना चाहिए। दोस्तों, chanakya ने अपनी नीति में ये बताया है कि जब आप पर भारी संकट आए तो अपने धन को बचाएं, साथ ही अपनी पत्नी को भी बचाएं। लेकिन जब बात आत्मसम्मान की आती है तो ऐसे में धन और पत्नी का बलिदान भी करना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी हिचकना नहीं चाहिए। नंबर चार, ऐसी स्त्री के साथ ना रहें। दोस्तों, chanakya की राय में अगर आप किसी मूर्ख बालक को पढ़ा रहे हैं तो आप खुद मूर्ख हैं। साथ ही अगर आप किसी दुष्ट स्त्री के साथ जीवन बिता रहे हैं तो आप भी दुखी हो सकते हैं, इसलिए ऐसे लोगों से बचकर रहना चाहिए। नंबर पाँच, ऐसी स्त्री घर को सुखी नहीं रखती। दोस्तों, chanakya के अनुसार एक गलत राजा कभी अपनी प्रजा को सुख नहीं देता, वहीं एक दुष्ट पत्नी अपने पति को कभी भी सुख और शांति नहीं दे सकती। ऐसे में घर में सुख का वास नहीं होता।
नंबर छः, ऐसी स्त्री करती है घर की रक्षा। दोस्तों, chanakya के विचार से अगर आपके जीवन में एक अच्छी महिला रहती है तो आपके घर की रक्षा हमेशा होगी, जैसे धन से धर्म की रक्षा होती है। साथ ही chanakya के अनुसार एक पति को अपनी पत्नी से ही संतोष करना चाहिए, चाहे वो रूपवती हो अथवा साधारण, वो पढ़ी लिखी हो अथवा निरक्षर, क्योंकि उसकी पत्नी है, यही बड़ी बात है। तो दोस्तों, ये थे आचार्य chanakya जी के कुछ बेहद अनमोल विचार जो मैंने आप लोगों के साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर किए। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा और इस वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया, हमें comment में ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही motivational, inspiring, life changing video के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।